That's just my point of view. That's just my point of view. Yeah.
Hello guys, welcome back. तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे टैमरॉन के seventy to three hundred millimetre lens के बारे में बात करूंगा। इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा कि क्यों आपके बैग में ये लेंस होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो हर एक पॉइंट के बाद मैंने एक फोटो और वीडियो सैंपल से आपको पॉइंट समझाने की कोशिश की है, तो बस आपको वीडियो के एंड तक बने रहना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये वीडियो। तो सबसे पहला रीजन है कि आपको पोर्ट्रेट्स बहुत अच्छे क्लिक करके देता है। अब लोगों के दिमाग में मिसकंसेप्शन ये है कि आप अच्छी पोर्ट्रेट सिर्फ और सिर्फ प्राइम लेंस से ही क्लिक कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। ये लेंस भी आपको बहुत ही अच्छी पोर्ट्रेट्स क्लिक करके देता है। अब इस लेंस का प्राइम लेंस के ऊपर एक एडवांटेज है कि आप प्राइम लेंस में जूम नहीं कर सकते। आपको अब पोर्ट्रेट क्लिक करना है तो अपने सब्जेक्ट के पास और दूर रह के पोर्ट्रेट क्लिक करना पड़ेगा। लेकिन इस लेंस में ऐसा नहीं है, आप दूर खड़े हुए एक पर्सन की भी यहाँ पे रह के जूम करिए और आप अच्छी खासी पोर्ट्रेट्स क्लिक कर सकते हैं। दूसरा एडवांटेज ये है इस लेंस का कि आप जब भी पोर्ट्रेट क्लिक करते हैं तो आपको कंप्रेशन देखने को मिलता है अपनी पोर्ट्रेट्स में। अब चलिए ये दोनों पॉइंट्स मैं आपको अपने वीडियो सैंपल और फोटो सैंपल के थ्रू समझाता हूँ।
तो अब आप इस वीडियो सैंपल के थ्रू समझिए कि भले ही आपका मॉडल आपसे दूर क्यों ना खड़ा हो, आप इस लेंस की फोकल लेंथ का फ़ायदा उठा करके जूम करके बहुत ही अच्छी पोर्ट्रेट्स क्लिक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि जितना मैं जूम करूंगा आपको उतना ही ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर और वीडियो में बोके देखने को मिलेगा। तो लेफ्ट वाली इमेज मैंने सेवेंटी मिलीमीटर में क्लिक की है और राइट वाली इमेज फुल जूम करके यानी थ्री हंड्रेड मिलीमीटर पे क्लिक की है। तो अब चलिए मैं आपको कुछ फोटो सैंपल दिखाता हूं जो कि मैंने डिफरेंट डिफरेंट फोकल लेंथ पे शूट किए हैं। ये सारी रॉ इमेजेस हैं, यानी अनएडिटेड इमेजेस मैंने यहाँ पे रख दी है ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि ये लेंस कैसी इमेजेस क्लिक करके देता है। तो अब चलिए मैं आपको सेकंड पॉइंट समझाता हूँ कि कंप्रेशन क्या होता है। अब आप इन तीनों इमेजेस में देखिए कि जैसे ही मैं जूम कर रहा हूँ तो पीछे आपको एक टावर दिख रहा होगा, वो भी बड़ा होते जा रहा है, तो इसे हम कंप्रेशन बोलते हैं। तो जब भी आप टेलीफोटो लेंस का यूज़ करते हो तो आपको कंप्रेशन आपकी फ़ोटो में देखने को मिलता है, जो कि आपकी फ़ोटो को और भी ज़्यादा अच्छा लुक देता है। तो अब आप एक और फोटो सैंपल देखिए जो कि मैंने seventy to three hundred millimetre lens का यूज़ करके क्लिक की है।
तो जो सेकंड पॉइंट है वो है इसका इनबिल्ट मैक्रो मोड। तो जैसे ही आप इसकी फोकल लेंथ चेंज करके एक सौ अस्सी टू तीन सौ मिलीमीटर तक आते हैं तो आपको एक स्विच मिलता है ऊपर नॉर्मल से मैक्रो मोड पे। तो आप मैक्रो मोड पे इसे स्विच करेंगे तो इससे आप मैक्रो फोटोज क्लिक कर सकते हैं। और जैसे ही आप इसको मैक्रो मोड में स्विच करेंगे तो इसका जो फोकस रिंग है वो इन्फिनिटी से लेके मैक्रो तक बढ़ने लगती है। तो यानी जो बिगिनर मैक्रो फोटोग्राफी करना चाहते हैं वो जरूर इस लेंस को परचेज कर सकते हैं। तो अब चलिए मैं आपको इस लेंस से क्लिक की हुई कुछ मैक्रो फोटोज और वीडियोस दिखाता हूं।
तो इस वीडियो सैंपल के स्टार्टिंग में आप देख सकते हैं आपको सब कुछ आउट ऑफ फोकस दिख रहा है, लेकिन जैसे मैं जूम करूंगा तीन सौ मिलीमीटर पे जाऊंगा और मैक्रो मोड पे स्विच करूंगा, तब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको हर एक चीज़ डिटेल्ड में दिखने लगेगी। यहाँ पे आपको वाटर ड्रॉपलेट्स तक देखने को मिलेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप इस लेंस का यूज़ करके बहुत ही अच्छे मैक्रो शॉट्स भी क्लिक कर सकते हैं। तो अब चलिए मैं आपको कुछ मैक्रो शॉट्स दिखाता हूँ जो कि मैंने इसी लेंस का यूज़ करके क्लिक किए हैं।
तो जो थर्ड पॉइंट है वो है इस लेंस की अवेलेबिलिटी। ये लेंस इतना पावर पैक्ड और इतना जूमिंग कैपेबिलिटी के साथ दोनों ही कंपनी के यूजर्स के लिए अवेलेबल है, यानी ये लेंस कैनन के लिए भी अवेलेबल है और ये लेंस निकॉन के लिए भी अवेलेबल है। इसका मतलब ये नहीं कि आप सेम लेंस दोनों ही कंपनी के डी एस एल आर में लगा सकते हो। टैमरॉन कैनन के लिए अलग माउंट बनाता है और टैमरॉन निकॉन के लिए भी अलग माउंट बनाता है। तो अगर आप कैनन यूजर हैं तो आप कैनन वाला माउंट लें और अगर आप निकॉन यूजर हैं तो आप निकॉन वाला माउंट लें। एक बात और कि आप इस लेंस को seventy to three hundred millimetre lens को आप क्रॉप सेंसर कैमरे में भी यूज कर सकते हो और एक फुल फ्रेम कैमरे में भी यूज कर सकते हो। तो फोर्थ रीजन है वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी। अगर आप एक बिगनर हैं और आपको वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी करना है तो आप इस लेंस को जरूर परचेज करें। इस लेंस में आपको सेवेंटी मिलीमीटर से लेके थ्री हंड्रेड मिलीमीटर तक जूमिंग कैपेबिलिटी मिलती है और आपने fifty five to two fifty millimetre lens के बारे में जरूर सुना होगा। तो उस लेंस में और टैमरॉन के इस लेंस में आपको पचास मिलीमीटर का डिफरेंस देखने को मिलता है, यानी कि आप टैमरॉन से और भी ज्यादा जूम कर सकते हैं। तो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी में इससे अच्छा क्या होगा कि आप अपने सब्जेक्ट के और भी ज्यादा करीब जा सकते हैं। एक बात और ध्यान रखिए, जितनी ज्यादा लेंस की फोकल लेंथ होगी उतना ही ज्यादा वो लेंस आपको बैकग्राउंड ब्लर प्रोड्यूस करके देगा।
तो ये जो वीडियो सैंपल है ये मैंने seventy to three hundred millimetre lens से शूट किया है। अब आप इस वीडियो सैंपल में एक आइडिया ले सकते हैं कि इस लेंस की जूमिंग कैपेबिलिटी कितनी है और आप कितनी दूर बैठी हुई बर्ड की फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हैं। तो अब चलिए मैं आपको कुछ फ़ोटो सैंपल्स दिखाता हूं जो कि मैंने इसी लेंस का यूज़ करके क्लिक किए हैं। एक बात और कि ये सारी फ़ोटोज़ मैंने घर पे रह के ही क्लिक की हैं, यानी मैं बाहर अपने घर से नहीं निकल पाया क्योंकि मेरी सिटी में लॉकडाउन लगा हुआ है, तो ऑब्वियसली मैं अपने घर के बाहर नहीं निकल सकता। तो ये सारी फ़ोटोज़ मैंने घर पे रह के क्लिक की है और कुछ एक दो फ़ोटोज़ जो हैं वो पुरानी मैंने यहाँ पे यूज़ की है। तो ये सारी सैम्पल फ़ोटोज़ आपको इतना तो आइडिया दे देंगी कि अगर आपको इस लेंस से वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी करना है तो आप इस लेंस को डेफिनेटली परचेज कर सकते हैं।
तो अब बात करते हैं सबसे लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की, जो है प्राइस। अब मैं इस लेंस को कंपेयर करना चाहूंगा पचपन टू दो सौ पचास मिलीमीटर लेंस से। आपको टैमरॉन में पहली बात तो ज्यादा फोकल लेंथ मिलती है पचपन टू दो सौ पचास मिलीमीटर के कंपैरेटिवली। इसमें आप पचास मिलीमीटर तक और ज्यादा जूम कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट है, इसमें आपको मैक्रो मोड मिलता है जिससे आप मैक्रो फोटोज भी क्लिक कर सकते हो। तीसरा पॉइंट कि ये क्रॉप सेंसर और फुल फ्रेम कैमरे में भी अटैच हो जाता है। इतने सब फीचर्स होने के बाद भी जो टैमरॉन का seventy to three hundred millimetre lens है, ये फिर भी कैनन के पचपन टू दो सौ पचास मिलीमीटर लेंस से इसकी प्राइस कम है। टैमरॉन का ये लेंस आपको अवेलेबल हो जाता है दस हज़ार से ग्यारह हज़ार के बीच में अवेलेबल हो जाता है। और वहीं पे जो पचपन टू दो सौ पचपन मिलीमीटर लेंस है, ये आपको करीबन चौदह हज़ार से पंद्रह हज़ार के बीच में अवेलेबल हो जाता है। तो इस पॉइंट को कंसिडर करने का मेरा मेन मोटिव यही था कि ये लेंस इतना पावर पैक्ड होने के बाद भी इतना सस्ता है। तो इन दी एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना ताकि हम और लोगों तक पहुंच जाएं। अगर आप चैनल पे नए हो तो नीचे दिए गए हुए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर देना। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, till then take care, bye bye.